फरीदबाद में चुनाबी संग्राम समाप्त हो चुके हैं और एक-एक बोट की कीमत क्या होती है वो सरपंचों को उसका आंकलन हो चुका है पिर्तिदूंदियों को उसका आंकलन हो चुका है बात कर रहे हैं हम ग्राम पंचायच हीरापूर की जो पिर्था विदाउं सवा में आता है उसमें जो पिरभादेवी हैं जो चुनाब लड़ रही थी सरपंच पद का वो एक बोट से विज़े हुई हैं कही न कहीं जो बड़े बुजर्ग हैं वो कहते हुए नजर आते थे कि इलेक्सन के दोरान एक एक बोट बहुत कीमती होती है और उसी बोट का अंदाजा आज गाउं हीरापूर में लगाने को मुला है कि एक बोट से हार भी हो सकती है और एक वोट से जीत भी हो सकती है आज हम गाउं हीरापूर में जो सरपंच बनी हैं पिरभादेवी उनके पि जीत चाहे एक की हो या लाग की हो जीत जीत होती है कितनी महनत और संगर साब को इस जीत के लिए करना पड़ा एक बोट के बारे में पहले हमने केबल सुना था और अब हमने एक बोट का महसूस कर लिया है कि एक बोट की कीमत क्या होती है एक बोट से हार भी हो सकती है और एक जीत भी हो सकती है जो की अब हुई है पहले हमने यही सुनाता कि एक वोट की कीमत बहुत जादा होती है लेकिन आज एक वोट की कीमत हमको पता चल गई हमें हमारा मेहनत का मतलब फल मिल गया बिल्कुल ये पिर्थला विधान सभा का गाउं हीरापूर है और जहां पर लगबग मैं बात कर रहा हूँ का भी तक के राजनितिक इतिहास में ये पहली बार हुआ है कि जीत एक वोट से मिली है और हार भी एक वोट के बाद मिली है तमाम लोगों जो यहां पर कंडिडेट दस कंडिडेट यहां पर चुनाब लड़ रहे थे और एक वोट से पिरबादेवी अपनी जीत का डंका बजाती हुई गाउं हीरापूर में नजर आई है कमल जी तमाम जो कामों की बात कर रहे हैं पिछले दो तीन सालों से जो पंचायत गठित नहीं हो पा रही थी विकास में क्या कुछ आप कर रहे हैं देखिए अभी सपत हुई नहीं है बसता विचार जबी मिला नहीं है लेकिन हमने जैसे ही इलेक्षन 25 तारिक को समाप्त हुआ था और 25 तारिक को जैसे ही डिकलेर हुआ था है कि हम एक बूट से चुनाब जीत गए हैं तो हमने जो गाम बस्त पारिक से ही वो सफाई का काम हमने स्टार्ट करवा दिया हमारे गाउं में दो स्वीपर थे जिसको बढ़ाकर हमने तीन स्वीपरों को और बढ़ाया है पॉन्स स्वीपर आज सफाई कारिया में लगे हुए हैं तमाम सरपंच अभी तक अपने स्वापे बंदवाने में ले कराये जा रहे हैं क्योंकि अभी फंडिंग तो वैसे विसाइद हमारी Maine पटाया अभाइस में नहीं हमने crackji अब तो प्रोंस सरकार से जो फंडिंग आएगी उसी से कोई कोई करया होगा लेकिन हमने जैसे कि आपको बता दूनल खराब पड़े हुए थे दो नलों को भी अब हमने सही करा है और यह सफाई का कारिया चली रहा है। बात करें सरपन्च आप बन चुके हैं लेकिन सफाई व्यवस्ता पर आपने जोर दिया है। तो आगामी विखास के क्या मुद्ध हैं किन मुद्धों को लेकर आप चर्चा कर रहे हैं चाहे बिलॉग की बात हो या फिर आप बैठ कर क्या मन्थन कर रहे हैं कि जिस तरह से आपको जीत दिलाई है गाउने तो गाउं के लिए क्या कुछ ऐसे मुख्य एजेंडे हैं जिन पर आप काम करने वाले हैं प्रात्मिक्ता हमारी जो थी गाउं की सफाई को लेकर के हमारी सबसे बड़ी प्रात्मिक्ता थी क्योंकि गाउं को आप यह लगा लीजिए अगर जो कोई बाहर का इंसान अगर जो गाउं में आता है तो उसकी सफाई से ही उस गाम के मतलब उनकी एक मीटिंग ली गई सरपंच के द्वारा क्या कुछ मुद्ध्य उसमें रखे गए क्या कुछ सुजाव वहां पर रखे गए थे हमारे गाहों में जो ग्यारे बाड के जो सरपंच हैं उनसे हमने कहा था कि वही सब अपने बाड को आप देखिए ऐसा है आपको अपने बाड में जो करवाना हैं आप अपने बाड में कार्य करवाईए हमें बता दीजिए एक तो हम हमारे गाउं में सकूल है वो सकूल आठवी तक है वो सकूल भी ऐसी अवस्ता में है कि आप यह लगा लिए उसमें करीब करीब अभी 25 से 30 बच्चे जिसके की हो सकता है कि सरकार यह भी सोच रही है कि सकूल को बंद कर दिया जाए लेकिन हमारा जो अगला जो एजेंट आए उ उन्होंने वास्ता में ही सकूल के लिए बहुत कार्य किये है अभी उनको करीब दो मीने सकूल को चार्ज लिये हुए है और उनसे मेरी कल बात हुई थी तो वो यह कह रहे थे कि हम घर गर जाएंगे और घर गर जाके जैसे कि पहले सरकारी सकूल का माहौल जो बिगड़ा कहते थे कि सरकारी सकूल में पढ़ाइं नहीं होती है यह यह और वोग करेंगे जो भी गाओं के लिए विकास का र रहे हुए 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 उनको आपके गाओं में एक संस्था और सक्रिय होती नजर आती है यूबा गाउं के विकास के लिए कुछ काम कर पाएगी यूबा एक तम अंच जो करीब आज से तीन साल पहले हमारे गाउं में ये सक्रिय होए थे लेकिन कुछ कारणों से पता नहीं है हमें तो उस कारणों का पता नहीं है कि वो मतलब बंदसी हो गई है तो उसे हम फिर से कहेंगे कि आप एक काम कीजिए काम करें हम से जो साहता बन पाएगे हम वो साहता आपकी करेंगे और एक तो मतलब अगर जो किसी भी गाउं में अगर जो इस तरह के संगठन होते हैं सेवा के तो उनको मतलब वागे बढ़ावा देना चाहिए वो रफ्तार पकड़ने लगे हैं चाहे नालियों की सफाई की बात हो, सडकों की बात हो या फिर तमाम जो सफाई व्यवस्ताओं की बात हो उनको लेकर जो सरपंच्छ वो सक्रिय होते हुए नजर आ रहे हैं। और भी तमाम अड़ी खबरों के लिए बने रहे हैं। नमस्कार।